है अग्लो फ्रेंद वेल्कम बैक टु दे चैनल और आज है 20 अक्टोबर और आज दिन है मंगलवार आज की दिन की शुरुआद हो रहा हुँ है मैं ग्यार रहा हुँ तो आज मैंनेको फोन किया तो मैं दोबρά here वहां के लिए निकलता हूं और जाकर देखता हूं कि वहां पर क्या प्रोसीजियर है फिर में मिलता हूं आप से जुड़े रहे हैं मेरे साथ तो फ्रेंड्स डॉकुमेंट्स तो मैंने ले लिया है और अभी थोड़े बहुत काम पेंडिंग है यहां पर दुवारा एक चक्कर लगाना पड़ेगा तो अब निकलते हैं और चलते हैं नोईडा की तरफ तो फ्रेंड्स जब दिल्ली पूरी तरह से बस गया तो लोग इस NH24 के ऊपर लेफ्ट और राइट रेसिडेंशल डेवलोप्मेंट्स लेकर आएं लेफ्ट में जो भी आपने देखा यह पूरा गाजियाबाद का इलाका है इंदरापूरम वैशाली और जो आप मेरे राइट में देख रहे हैं पूरा नौईडा है और यह NH24 है तो NH24 का काफी अच्छा एक्सेस है अगर आप बात करें मेरड हापूर की तरफ तो इस वज़े से लोगों ने यहां पर रहना चूस किया पीछे अक्षर धाम जो है को लगबग 10 या 12 km है तो दिल्ली से अच्छी कनेक्टिविटी है यहां की और इसी वज़े से यहां पर रेसिडेंशल काफी बूम किया है प्रहब लगवाशकर वाशल को अश्राइब के लिए है के लिए ने बूम को यहां गपने कुछ यहां इसाज़ेंट झाल पूम के यहां जाओंगों को में सब्सक्यार अज़ेंगेंगे अवर माणाब यहां रहां चलते हैं प्लतर को समय से एकतना अच्र फिल्सित्ट रह झाल झाल तो फ्रेंड्स जैसा आपने देखा मैं अभी आया था एक मॉल में यह है डीलेफ मॉल ऑफ इंडिया यह डेली एंडिया का एक काफी पॉपिलर मॉल है स्पेशली नॉइडा का और लेकिन कुछ अभी खास मिला नहीं क्योंकि सारे स्टोर्स जो है भी पूरी तरह से खुले न तो आपको आइडिया होगा बेंगॉली में दूर्गापुजा काफी मनाया जाता है तो मैं आया था थोड़ी बहुत शौपिंग करने के लिए लेकिन कुछ भी नहीं मिला एक दो दिन में दुबारा ट्राइ करेंगे क्योंकि अब दुर्गापुजा तो बिल्कुली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे वीडियो आपके पास आते रहे और अगर आपको मेरे को कोई गाइड करना है तो आप में को कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं मिलते हैं कल टेक केर